Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो C language की है और C language में हम सिखेंगे average calculate करना, average calculate करना बहुत आसान है और मैंने आपको सिखाया भी है कि कैसे बहुत आसानी के साथ आप average calculate कर सकते हैं, लेकिन खास बात ये है कि आज ये student हमें बताएंगे कि average कैसे calculate करना है, तो चलिए शुरू किया जाए, चलिए आप लोग keyboard पकड़िए, mouse पकड़िए और open करें, पहले भी बनाया हुआ है, ये turbo ID चला लिजे, ये turbo ID open हो चुकी है, देख सकते हैं और यहाँ पर ये program पहले से बना हुआ है, लेकिन ये जो है, चला करके आपको दिखा रहे हैं, लेकिन ये बनाएंगे एक नया program, जिस पर आपको दिखाएंगी, तो एक पर चला के दिखा देजिए, फिर आप नया program बनाएगे, ये चल गया, success हो गया, और यहाँ से ये हो गया, आप यहाँ पर कुछ नमबर एंटर करना है, जिसे 5, 2 एंटर किया है, 3, 4, 5, 6, देखिए, इसका average आगया, ठीक है, अब ये तो ये हो गया, अब क्या करना है हमें, अब हमें नया program बनाना है, तो ये नया program बनाओ जी, नया program ये बनाएंगे, तो इसके लिए new file लेंगे, कैसे program बना रहे हैं, ध्यान से देखिए आप, सबसे पहले main function बनाया, यहाँ पे curly braces open किया, और curly braces को open करने के बाद यहाँ पे integer type data type है, ठीक है, और यहाँ पर आई लिया, यहाँ पर एक ये नाम से array बना है, जिसका, यहाँ पर five ही रखो, ज्यादा बड़ा मत रखो, ताकि four रख दो, four रख दो सही है, four रखेंगे तो five number एंटर होंगे, क्योंकि array की size जो है, हम हमेशा array की indexing zero से start करते हैं, तो इसके वज float type एक और variable बनाना है, क्योंकि average float में भी आ सकता है, तो यहाँ पर average भी बना लिया, ठीक है, यहाँ तक तो बाद समझना ही होगी, आप यहाँ पर printf लिखेंगे यह और printf लिखने के बाद, चलो यहाँ पर enter five numbers, five numbers, तो यह five number हो जाएंगे, ठीक है, तो five number एंटर करेंगे, और five number एंटर करने के बाद, क्योंकि user एंटर करेंगा, तो scan up लिखना जरूर ही, ठीक है, उसके पहले हम for loop लगाएंगे, ठीक है, यहाँ पर for, i is equal to i को initialize करेंगे, i में 0 initialize कर दिया, फिर i is less than equal to four करेंगे, ठीक है, न, और यहाँ पर terminate करके, और i plus plus, यानि i को increment करेंगे, तो नीचे आएंगे, अब यहाँ scan up लगाएंगे, अब वो value scan up में आ जाएगी, ठीक है, जो user enter करेंगा, यहाँ percent d, और यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर address of a i, address of a i, ओके, तो यह हो जाएगा अब i, जो loop चलेगा, उसके हिसाब तो यहाँ पर चीज़े store होती रहेंगी, और यहाँ पर for loop लगाएंगे, और यहाँ पर लिखिए i is equal to zero, i is less than equal to four, i plus plus, ठीक है, तो यह हो जाएगा, ठीक है न, अब यहाँ पर print करवाना पड़ेगा हमें, क्या print करवाएंगे, पहले तो हम सम करवा पाएंगे, तो सम में जाकर के, सम प्लस AI, AI, यानि कि यहाँ पर AI में जो value आएगी, वो इसमें जाकर store हो जाएगी, ठीक है, तो यह हो जाएगा, अब यहाँ पर क्या करना, average is equal to sum upon, कितने नमबर से 5, तो 5 तो इसको divide कर देंगे, 5.0 रखिएगा, क्योंकि हमने float ले रखा है already, ठीक है, और यहाँ प्रिंट कर वाएगा, यहाँ पर्सेंट एप इस दा एवरेज, दा एवरेज, और फाइप नमबर स, नमबर स, इस, पर्सेंट एफ, ठीक है, ऐसे भी लिख सकता है, यह आपकी जैसी इच्छा, ठीक है, आँ, हाँ, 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 यह हो गया हाँ very good अब बंद कीजिए terminate कीजिए और यहां पर get cs लगाई है get cs लगाऊ हाँ ठेक है आप इसको save करो save नहीं करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर by default extension क्या दिखाई पड़ा है cpp cpp c++ के file के extension होती है तो ध्यान रखेगाई इसको चलो अब इसको compile करवाऊ हुआ कोई दिखत नहीं है तुम compile करवाऊ clear screen क्लियर थे स्कूड़ा है कोई दिक्रत नहीं है अब यहाँ पे warning आ रहा है और लगा दीजिए कोई दिक्कत नहीं है कभी-कभी यह दिक्कत होती है यहां से compile करवाए success हो गया आप यहां से अब run करवाँ पहले उसको हटा हो जो आया हुगा है इसके बटन प्रेस कर वहाँ यह हो गया अब यहां पर पांच नंबर आपको एंटर करने है एक दो तीन चार और यह पांच तो यहां पर three.80 अब यह कैसे आ रहा है उसको हमें एड कर ला होगा पूर में करेंगे कितना आएगा और नाइन धीन करेंगे तो गर यहां पर तू तो तो हम 5 टाइम एंटर करेंगे यानि 10 इसका एडिशन होना चाहिए ठीक है 10 ही होगा तो यह 10 अब 10 जो है 10 को अगर हम 5 से डिवाइट करते हैं तो तू ही आएगा 5 तू जा 10 होता है तो average आपका बिल्कुल सही है ठीक है इसी तरह के से कोई और नंबर भी देख लेते हैं जैसे यहाँ पर हम इसको पहले compile करवाते हैं यहां से यह compile हो गया ठीक है अब इसको run करवाते हैं और run करवाने के बाद यहाँ पर 5 7 8 9 और यहाँ पर 5 ठीक है तो यहाँ पर देखिए 6.80 आ रहा है ठीक है उमीद करता हूं यह बात समझने आई होगी होगी